नमस्कर दोस्तों सौगत है आपका फार्मरोक्स के यूटूब एज्यूगेसन चैनल में तो आज की उडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्ट प्रॉब्लेम और उसके सॉलूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि पूरू सुके अंदर वहाँ पे तनाव नहीं आता तो होता यह है कि वो इरिया की जो नस्य होती है वहाँ पे कमजोरी आ चुकी है और कमजोरी के कारण वहाँ पे सही से तनाव नहीं आपाता फिर प्रेग्ननसी के दोरान ब्लड प्रेसर जो बढ़ता है उसके अलावा स्तीने में दर्द जैसा फिल करता है पेसन फिर पांच वहाँ प्राबलम देखे तो गर्ब में पल रहे बच्चे में नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकॉलाइटिस को होने से हमें रोकना है तो कई बार यह होता है कि प्रेग्नसी के दोरान कोई नूट्रिसनल डैफिसंसी है और स्पेसली कुछ ऐसे एमिनो एसिड की डैफिसंसी है तो स्पेसली होता यह है कि जो बेबी ग्रो कर रहा है उसका जो इंटेस्टेन का बाग होता है वहाँ पे सुजन आ जाती है तो ये वाला आप देखो पोर्सन तो हेल्दी इंटेस्टेन का हो और नीचे वाला जो हम देखे तो नेक्रेटाइजिंग एंटेरो कॉलाइडिस की कंडिशन है तो ये प्राब्लेम को भी होने से हमें रोकना है और बेबी हेल्दी रहे वो हमें टार्गेट करना है तो ये जो health problems है उसको solve करने वाली बहुत अच्छे medicine के बारे में हम सीखते है detail में आज के उल्डे लेक्चर के अंदर तो हम सीखने वाले हैं आर्जिन के बारे में जिसके अंदर L.Arginine in present है और ये सभी जो chapter से उसकी हम detail में study करने वाले है आज के lecture के अंदर तो सबसे बहले basic से सुरू करते है तो argin जो है वो essay class का medication है कि जिसको हम amino acids कहते हैं और उसका जो brand name है वो है argin है और salt content के हम बात करें तो L-Arginine उसके अंदर present है strength देखे तो L-Arginine तीन ग्राम जितना ये sachet के अंदर present होता है फिर उसके manufacture के हम बात करें तो FOTS India Laboratories Limited उसके manufacture की जो एक इंडिया की leading pharmaceutical and nutraceutical company है जिसकी head office जो है वो चेन नहीं में है अब उसके use हम देखे तो जो engine है की condition हम देखी peripheral arterial disease, ED का जो problem होता है फिर high blood pressure का जो दिक्कत आती है specially pregnancy के दोरान तो उसको ठीक करने के लिए ये इसको जो है वो prescribe किया जता है तो यहाँ पे मैं आपको वीडियो के बीच में बताना चाहूँगा कि ऐसे आपको अलग-अलग बिमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनकी related दवायों के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो हमारी जो book है उसको आप जरूर से purchase कर सकते हैं यह जो book है वो color version में available है बीमारिया और उनका उपचार तो इसको जरूर से आप purchase कर सकते हैं जिसको आप के कारण आप detail में इसमें से बहुत सारे बीमारियों के इलाज के बारे में सीख सकते हैं तो यह multi color book को order करने के लिए आप हमें यहां दिये गए number भी WhatsApp कर सकते हैं तो अभी offer में आपको यह price में आपको book मिल जाएगी टॉबिक भी वापस आते है तो यूज में जैसे हमने देखा कि ED का जो problem है सीने में देर्ध होना फिर blood pressure का जो problem है pregnant risk के दोरान तो यह सभी problems को ठीक करते हैं तब label समझ लेते हैं तो यह prescription based medication रहेगा खासकर prescription के साथ उसको लेना ज्यादा बेटर रहता है because जो अगर कोई high dose में भी उसको use कर लेता है तो भी दिक्कत दे आ सकती है फिर यह granules के form में available है इसके जो powder होता है वो total 5 gram powder रहता है जिसमें 3 gram जो हो L-Arginine है और बाके के 2 gram जितने उसके अंदर exibents रहेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं yellow color का powder आएगा because उसके अंदर sunset yellow FCF color एड़ किया गया है सिर्फ oral use को use करना है तो use कैसे करते हैं तो मानलो कि आप glass लेते है glass में half cup जितना पानी डाल देते है या फिर उससे थोड़ा ज्यादा और उसके अंदर यह powder डालके mix करके पी ले नहां हो है जैसे आप glucose का powder बना कर पीते हैं उसी तरह से यह arginine का जो surget है उसमें रहा जो powder है जो granule से उसको आपको use करने है अब बात कर देते हैं कि यह जो है वो काम कैसे करता है तो L-arginine जब लिया जाता है तो body में जाके वो convert होता है nitric oxide में जब आप उसको लेते है तो जैसे ही वो सरीर में जाता है तो L-arginine nitric oxide के अंदर convert हो जाएगा यह nitric oxide जो chemical है वो हमारी blood vessels को relax करता है and improve करेगा blood flow जिससे क्या होता है कि ED में special problem यह है कि blood flow सही से नहीं पहुँच पता जिसके करन वहाँ पे तनाव नहीं आता तो यह medications क्या करेगी blood flow वो area में बढ़ा देगी जिससे आपका वो तनाव ना आने का problem solve होता है फिर high BP में हम देखे तो high BP में क्या होता है वहाँ पे भी यह होता है कि blood vessels होती है इस तरह से constricted हो जाती है जिसके करन pressure बढ़ता है तो blood vessel relax हो जाने से वापस pressure जो है वो कम होता है तो इस तरह प्रेग्रेंसी के दोने करता है डोस की हम बात करते है अडल डोस रहता है खासकर वान सचेट पर रहे कि जैसे मैंने आपको समझाया कि glass बरके आपको जो हो पानी लेना है आदा या फुल आपके उपर डिपेंड है और उसमें जो powder है granule से वो डालने है और तुरंत उसको जो पी जाना है एसा नहीं कि आप उसको बना कर रख देते फ्रीज में या फिर कई पे और दो तिन गंडे के बाद लेते हैं जैसे ही यह बनाया जाता है तुरंत उसको जो पीना होता है प्राइस के हम बात करें तो जो लेटेस प्राइस है डिसेंबर की वो रहे गया अराउंड 53 रूपीज के असपास एक पैकेट की औरेंज फ्लेवर में अविलेबल होता है सुगर फ्री नेक्स्ट हम देखे तो यहाँ पे मैं फिर से आपको बताना चाहूंगा बुक के बार देता है तो पेट में दर्ध हो सकता है नौजय वर्मेटिंग में अल्टी हो जाना कुछ लोगों को दस्त भी हो सकते है अगर काफी हाई डोस में उसको ले लिया तो ब्लड प्रेसर काफी ज्यादा आपका कम हो सकता है तो वो ध्यान रखना है पेट में गैस बन सकती है ब् किसी को हार्ट एडेक आया है अल्रेडी ब्लड प्रेसर आपका लो रहता है हर्पीस का कोई पेशंट है हर्पीस वाइरस इंफेक्शन का तो वो लोग यह सजेट को कभी भी यूज ना करे आरजीन को प्रेगननसी के हम बात करे तो प्रेगननसी में उसको लिया जाता है और फीटस का क्या करेगा कि जो बाइबलिट इंक्रीस करवाती है एंडोथेलियल नाइट्रिक ऑक्साइड के प्रॉडक्शन की जिससे क्या होता कि अंबेलिकल आर्ट्री के अंदर जो ब्लड फ्लो है वो इंप्रूव होता है प्रेगनेंट वोमन के अंदर जिसके करण उ भी मिनिमाइस हो जाता है अगर फ्रेगनसी में उसको लिया जाए तो एल आर्जिनिन के काफी सारे बेनिफिट से प्रेगनेंसी के दौरान कि बेबी के हैल्दीनेस के लिए बिकॉस जो नूट्रीसन से वो उसके तक इजिली पहुच पाएंगे विकॉस अंबिलिकल जो नूट्रीसन्स पहुचते हैं मदर टू बेबी तक वो अच्छे से पहुच पाते हैं ब्लड फ्लो के इंक्रीज होने के कारण अब ड्रग ड्रग इंटरेक्शन्स देखे तो नाइट्रो ग्लिसरीन अगर कोई ले रहा है तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में यूज ना कर रहा है तो यहाँ पर क्लिक करके मेरा यह वीडियो भी जरूर से देख सकते हैं कि वहाँ पर भी आपको मैंने बहुत ही इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन दी हैं सो गुट लग और अल्डवेस्ट